आखिरी क्वेश्चन ये है भाई, फिगर वाला क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है, ठीक है, फिगर बेस्ड सवाल है और बहुत ही आसान है। अच्छा मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ही आसान सवाल है ये, इसको मैं जूम करके आपको डायग्राम दिखाता हूँ, ठीक है, ओके। अच्छा जो जो एंगल्स दिए हैं वो एंगल्स हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। मैं, मैं, मैं ब्लैक से ही एंगल्स ले लेता हूँ ताकि, अ, बाद में हम लोग जो भी सोल्यूशन करें वो हम रेड से करें, ठीक है। तो आपको क्या दिया है, एल पी आर, एंगल्स लेना आना चाहिए आपको, L P R, L P तो ये बीच वाला होता है, देखना एल पी आर में क्या कौन सा एंगल बन रहा है, ठीक है। अगर कोई भी लाइन है, सपोज ऐसी लाइन है, तो अगर मैं एल पी, ये पॉइंट एल ए पी ए, ये आर है, तो एल पी आर में मतलब ये एंगल आ रहा है बीच में, तो ये एंगल होगा, ठीक है। इसको हम आर पी एल भी कह सकते हैं, एल पी आर ऐसे लिखते हैं, एंगल एल पी आर या एंगल और angle P, sorry R P L, ठीक है, दोनों ही सही हैं, ओके ओके। कोई भी लाइन है ना, आपने देखना है उस लाइन से मिलकर, वो पॉइंट से मिलकर कौन सा एंगल आ रहा है, ओके, तो उस तरीके से होगा। तो इसको मैं रब कर लेता हूँ और आप लोगों को मैं बताता हूँ कि क्या-क्या मुझे दिया है। मुझे एंगल एल पी आर दिया है, तो एल पी आर ये बन रहा है, ठीक है। जूम करके लिख, लिख लेता हूँ। एल पी आर मुझे दिया है 35, तो this angle is given to me 35 degree, ठीक है, 35 डिग्री दिया है, अच्छी बात है। और एंगल यू एस टी दिया है, U S T 70, U S T 70 दिया है, U, U S T, U S T ये बन रहा है, ये मुझे दिया है 70 डिग्री, ठीक है, ओके। और पूछा क्या है मुझसे, मुझसे पूछा है angle M P Q, M P Q का मतलब क्या है, एम पी क्यू ये एंगल बन रहा है, ये पूछा है मुझसे, इसको मैं एक्स ले लेता हूँ सपोज, ठीक है, दिस ये मुझसे पूछा हुआ है, ओके। चलो स्वास्तिक कौशिक, ओके। <clears throat> तो इसमें क्या होगा, बहुत ही आसान है। अ, अब क्या करूँगा मैं इसमें, मैं रेड से आपको सॉल्व करके दिखा रहा हूँ, ठीक है, जूम करके। तो यू शुड नो दिस कि, अ, if this is 35, if this is angle 35, ठीक है। पैरेलल लाइंस कौन कौन सी हैं ये आपको मालूम होनी चाहिए, जहाँ पर एरो बना हुआ है मैं आपको बता दूँ, this line is parallel to this line, parallel line की आपको कंडीशन आनी चाहिए, and this line is parallel to this line, ठीक है। बहुत सारे तरीके हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के। If this is angle 35, this will be also 35, जो मैं रेड से कर रहा हूँ ये सोल्यूशन बेस्ड है, ठीक है। वर्टिकली ऑपोजिट एंगल बोलते हैं इसे, ठीक है, vertically, vertically opposite, vertically opposite angle, ओके ओके चलो ठीक है, हमें x निकालना है। अच्छा if this is angle 70 so this will be also angle 70 why this will be 70 again vertically opposite angle okay बस अब तो बहुत इजी हो गया आपको निकालना। अब आप कैसे भी निकाल सकते हैं। इफ दिस इज़ 70 ये भी 70 होगा दिस आर करस्पॉन्डिंग एंगल्स ठीक है, अगर ये 70 है okay if if this is 70 तो आ, बहुत सारे तरीके हैं अब करने के, ठीक है, हम इसको बहुत ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। ओके ठीक है, तो अब अगर ये ये 70 है, ठीक है, क्योंकि ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, ये 70 है तो सम तो 35 प्लस एक्स इस एंगल का, ये जो पूरा एंगल है, ये एंगल जो 35 प्लस एक्स है, और इसके साथ अगर मैं 70 ऐड कर लूँगा तो मेरा 180 आना चाहिए। इसको हम बोलते हैं को इंटीरियर एंगल्स, ठीक है। ओके, को इंटीरियर एंगल्स का सम हमेशा 180 डिग्री होता है। ओके, यहाँ से भी एक्स आ जाएगा, ठीक है। और या हम लोग अगर ये 70 है तो दूसरा तरीका क्या है, ये निकाल लेता हूँ, ये भी कितना होगा, अगर ये 70 को इंटीरियर एंगल्स कितने होते हैं, को इंटीरियर एंगल्स का सम होता है वन एटी, तो ये 70 है तो इसका ये होगा 110। अब ये 110 है तो ऊपर वाला ये जो पूरा एंगल मैं दिखा रहा हूँ ये भी 110 होगा, ठीक है। तो दूसरा ये हो सकता है कि 35 plus x is equal to 110, ठीक है। तो दो इक्वेशंस हैं, दोनों तरीके से आप कर सकते हो, आप किसी को भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। You can use any of the equation and get the answer, ठीक है। अभी मत करो कमेंट में कि क्या पढ़ाना है क्या नहीं पढ़ाना, ओके। चलो तो इसमें आप किसी से भी निकालो, इफ यू यहाँ से आप निकालोगे x कितना आ जाएगा, यहाँ से one eighty minus seventy hundred and ten और hundred and ten minus thirty five will going to give you seventy five, निकालोगे तो 75 ही आएगा, ठीक है। Okay, so 75 is the right answer, 75 degree is the right answer, ठीक है, ओके।